परिवार के एक सदसे के लिए परिवार के दूसरे सदसे के लिए दूसरा कानूर हो तो क्या वो गर चल पाएगा क्या कभी भी चल पाएगा क्या फिर ऐसी दोहरी व्यवस्ता से देश कैसे चल पाएगा सम्माना नागरी को सहिंता कुनेई 300 कु विरोधी जून 27 रे प्रधान मंत्री मोधिंक उसिसी बयान परे गोटिये परे गोटिये विरोधी दोला समर्थन करू छन्ती प्रथमे आब जेडिव परे बे उसिसी को खोला-खोली समर्थन करी छन्ती बी एस्पी सुप्रीम माया बती संबी धन्र धारा 44 रे समाना नागरी को सहिंता विस्वरे उल्ले कृति बारू बीरोधी दोला गुडी को प्रसंग को कुनेई मंत्रन जारी रखी चन्ती सबोधर्म पाई गोटिये नियम को दला स्वागत करीव बुली कोई चन्ती बी एस्पी सुप्रीमों यदि यहां सबी धर्मों के मानने वाले लोगों पर हर मामले में एक समान कानून लागो होता है उससे देश कमजोर नहीं बलकि मजबूती होगा ये भी कहना चाहूंगी के हमारी पाटि समान सिविल सहिता यानि की यूसी सी को लागो करने के विरुद नहीं है पुर्बरो मुस्लिम पर्सनाल लाव वोर्ड पकेरू इस्विशी को तिब्रो विरुद करा जाईतिवा पड़े कंग्रेस समाजवादी पाटि AIMIM समेत अन्यकी ची विरोधी दल एको नित्ती विरोधी कोई चन्ती एपटे 1951 रे राज़नितिका दल जनसंग ओ परे 1980 बीजेपी कट्रना आरंबरू संकलप पत्र रे रही आसेची समान नागरिको सहिंता 2019 अगस्ट प्यांच रे जम्मु कस्मीर रोधारा तेनिस सक्तुरी उच्छेद परे बीजेपी रो मुख्यो तिनाटी संकलप मद्यरू गोटे पूरण होई थिला पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोध सुनवाई हो जो हुई और आज निलने आ चुका है दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है और वैसे तो ड्राप्ट जब आएगा तो ड्राप्ट बनाने वाली कमेटी ने देश भर के लोगों से बात की है विभिन्न धार्मिक संगठनों के लोगों से विभिन्न सामाजिक संगठनों के लोगों से अनेको अनेक स्टेक होल्डरों से भी लगातार कमेटी ने बात की है और सभी के मत लेली हैं उस पर कमेटी अपना कंक्लूजन कर रही है कंग्रेस समेतों कीची बीरोद दला उस्टिक को प्रबला बीरोद जारी रखी तीवा बड़े उस्टिक को ने आभिमुक्य स्पोस्ट करीची बीजेपी सुप्रिम कोट पुर्बरु इस्टिसी लागु करीबाकु सरकार्न को परामर्स देःत्वाबले गत्त जून मासरू 22 तमा लग कमिसन जन मतलोडी थिले या सेता इनु फ्रम सिबिल कोड कुने विविन धार्मिक अनुस्ट्रार रे मता मतलोडी थिले सरकार ब्यूर रिपोर्ट औरकस्नीज